दोस्तों welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में हम आगे बढ़ने वाले हैं और हम लोग पढ़ेंगे मेमोरी के बारे में। मेमोरी कितने तरह की होती है। तो इसके पहले वीडियो में हमने सीखा था कि रोम क्या है, देन हमने पढ़ा था रैम क्या है, उसके बाद A L U, M U, C P U, C P U की पूरी फंडामेंटल्स पढ़ी थी कि सी पी यू क्या है, सी पी यू स्टैंड्स क्या करता है, प्रोसेसिंग डिवाइस क्या होता है। तो ये सारे डिटेल्स मैंने पिछले वीडियो में पढ़ा था। अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा है तो मैं लिंक आई बटन पे दे दूंगा ताकि आपको clear step by step understanding मिल सके। अब हम लोग पढ़ेंगे मेमोरी के बारे में। तो मेमोरी दो तरह की होती है बेसिकली computer में, वो है प्राइमरी मेमोरी और सेकेंडरी मेमोरी। तो प्राइमरी मेमोरी एक ऐसी मेमोरी होती है जिसको computer पहले देखता है, मतलब वो एक मेन मेमोरी होती है। तो primary memory is a main memory of computer, मतलब मेन मेमोरी क्या होती है, प्राइमरी मेमोरी होती है। It is access directly by the processor. इस मेमोरी को प्रोसेसर डायरेक्टली एक्सेस कर सकता है। ये एक खासियत होती है प्राइमरी मेमोरी की कि इस मेमोरी को प्रोसेसर डायरेक्टली एक्सेस कर सकता है। It is the fastest memory, ये बहुत ही फास्ट होता है दूसरे मेमोरीज के मुकाबले। मेमोरी मतलब होता है कि डेटा जिसमें आप स्टोर कर सके, किसी भी तरह का डेटा और इंस्ट्रक्शन इसको स्टोर कर सके, उसको मेमोरी बोलते हैं। देन उसके एग्जांपल है रैम और रैम रोम। आपको पता है रैम और, अ, एंड रोम जो है वो बहुत फास्टेस्ट मेमोरी है। रैम और रोम के बारे में पिछले वीडियो में मैंने एक्सप्लेन किया है, आपने अगर वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज आई बटन पर जाकर देखिए, वीडियो में आपको सारा डिटेल्स मिल जाएगा। उसके बाद है सेकेंडरी मेमोरी। सेकेंडरी मेमोरी में क्या होता है ना कि secondary memory is the slowest and cheapest form of memory. ये बहुत सस्ता होता है रैम और रोम के कंपेयर में, बहुत सस्ता होता है। जैसे रैम की कीमत अगर दो हज़ार रुपये में दो जीबी का रैम मिल रहा है तो आपको दो हज़ार रुपये में ये पाँच सौ जीबी का हार्ड डिस्क मिल जाएगा। पाँच सौ जीबी का हार्ड डिस्क ले सकते हैं दो हज़ार में, ठीक है। तीन सौ चार सौ रुपये में आपको चौंसठ जीबी और बत्तीस जीबी के, अ, मेमोरी कार्ड्स मिल जाते हैं। तो, अ, secondary memory is the slowest and the cheapest form of memory. It can not be process directly by the CPU. इसको सीपीयू डायरेक्टली यूज नहीं कर सकता। आप जब तक कमांड नहीं देते या फिर आप उसे उसमें जाके कुछ स्टोर नहीं करते तब तक वो सीपीयू उसमें से एक्शन नहीं ले सकता। अब first it must be copied on the RAM. अगर हार्ड डिस्क में जैसे कोई भी प्रोग्राम या कोई भी चीज़ इंस्टॉल किए तो हार्ड डिस्क में, और उसके बाद उस एप्लीकेशन को रन कराते हैं तो पहले वो रैम में इंस्ट्रक्शंस और रैम में सारे डिटेल्स स्टोर होते हैं टेम्पररी बेसिस में, और उसके बाद उसे आ, प्रोसेसर प्रोसेस करता है या फिर प्रोसेसर उसे देख सकता है। Example CD, hard disk, floppy disk. Hard disk मैंने बताया कि बहुत चीप होती है, ठीक है। दो हज़ार में आपको दो जीबी का रैम मिलेगा, लेकिन दो हज़ार में पाँच सौ जीबी का हार्ड डिस्क मिल जाएगा, फाइव हंड्रेड जीबी, मतलब इससे 20 गुना ज़्यादा आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो इसलिए वो चीपेस्ट होता है। उसके साथ दूसरा चीज़ मैंने बताया कि ये बहुत स्लो होता है, ठीक है। इसमें आपको जाके फोल्डर फाइल्स कुछ भी स्टोर कर सकता है, लेकिन रैम और रोम में आपको स्टोर नहीं कर सकते, टेम्पररी बेसिस पे उसमें ऑटोमेटिकली स्टोर होता है और प्रोसेसर उसको एक्सेस करता है। अब मेन मुद्दा है हमारा इस वीडियो को बनाने का Software के बारे में। Software क्या होता है, तो पहले मैंने हार्डवेयर बताया था कि हार्डवेयर डिवाइसेस अभी तक मैंने डिस्कस कर चुका हूँ कि हार्डवेयर डिवाइसेस होते क्या हैं। देन अब Software के बारे में बता देते हैं। तो software is a set of computer instruction और data use to do some specific task. मतलब software एक कलेक्शन ऑफ इंस्ट्रक्शन है, ठीक है, कोई भी पर्टिकुलर टास्क करने के लिए, या कलेक्शन ऑफ डेटा है जिससे कोई भी पर्टिकुलर टास्क हो सके। तो जैसे गूगल क्रोम, गूगल क्रोम एक Software है या माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक Software है, तो ये पर्टिकुलर काम के लिए बना है, कोई भी एक पर्टिकुलर टास्क के लिए। जैसे Google Chrome basically net surfing, internet surfing के लिए यूज होता है, जिसमें हम लोग कोई भी गूगल से, गूगल क्रोम से कोई भी इंफॉर्मेशन सर्च कर सकते हैं इंटरनेट की मदद से। और M S office, Microsoft Office जो है वो एम एस ऑफिस वर्क के लिए बना है। जैसे एम एस वर्ड हुआ तो वो टेक्स्ट डॉक्यूमेंट्स के लिए बना है, एम एस एक्सेल हुआ तो वो डेटाबेस के लिए बना हुआ है, एम एस एक्सेस हुआ वो डेटाबेस है। अब कितने तरह के Software होते हैं, ठीक है, कितने तरह के Software. तो अब Software एक ऐसा चीज होता है जिसको हम लोग देख सकते हैं लेकिन फील नहीं कर सकते, टच नहीं कर सकते, लेकिन हार्डवेयर को हम लोग टच कर सकते हैं, ठीक है। और Software का कोई स्पेसिफिक काम होता है और हार्डवेयर का भी कोई स्पेसिफिक काम होता है, बट हार्डवेयर को हम लोग देख सकते हैं, छू सकते हैं, फील कर सकते हैं, लेकिन Software में ऐसा नहीं है। अब हम बात करते हैं types of software. Types of software मतलब कितने तरह के Software होते हैं। पहला Software होता है system software. System software एक ऐसा Software होता है जो हमारे और computer के बीच में एक इंटरफेस है। मतलब हमें सपोज हमें computer की लैंग्वेज नहीं आती, computer सिर्फ समझता है क्या, जीरो और वन, तो हमें जीरो और वन में कन्वर्जन इतनी जल्दी से आसानी से नहीं कर पाएंगे। तो system software ऐसे है कि हमारा जो भी डेटा, हमने जो भी इंस्ट्रक्शन दिए उसको जीरो वन में कन्वर्ट करके computer को समझाता है, और computer ने जो भी रिजल्ट दिया उसको जीरो और वन, उसको हमारे लैंग्वेज में, हमारा ओन लैंग्वेज में हमें समझाता है। उसके बाद application software को बेसिकली जानते हैं। तो अब system software के बारे में बात करते हैं। तो system software क्या होता है? System software is a software that directly operate the computer hardware, जो डायरेक्टली computer हार्डवेयर को ऑपरेट करता है। मतलब जो computer हार्डवेयर है उसको काम कराने का काम किसका है? System software का। और दूसरा चीज है कि and provides basic functionality to the user. जैसे कीबोर्ड अगर कनेक्ट किया, अगर की system software में कीबोर्ड का Software अगर इंस्टॉल नहीं होगा system software में तो कीबोर्ड हमारा काम नहीं करेगा। उसी तरह माउस का ड्राइवर अगर इंस्टॉल नहीं होगा तो माउस भी हमारा काम नहीं करेगा। उसी तरह अब आगे बढ़ते हैं। It is an interface between the user and computer. मैंने अभी बताया कि ये एक माध्यम है, एक इंटरफेस है यूज़र computer और यूज़र के बीच में। जैसे आप समझ लो कि आप चाइना गए, चाइनीज़ आपको आती नहीं है, तो आपको एक इंटरमीडिएटर रखना पड़ेगा जिससे आप आप हिंदी में उसे समझाओगे तो वो सामने चाइनीज़ बंदे को वो चाइनीज़ में समझाएगा और चाइनीज़ जो वो बंदा बोलेगा वो आपको हिंदी में कन्वर्ट करके software बेसिकली काम क्या करता है कि कन्वर्ट करता है हमारे लैंग्वेज को computer के लैंग्वेज में और computer लैंग्वेज को हम लोग के लैंग्वेज बेसिकली आप समझ सकते हैं, या हार्डवेयर डिवाइसेस से कम्युनिकेशन सेटअप करता है।
system
अब system software भी बहुत तरह के होते हैं, ठीक है, तो इसके बारे में हम लोग अगले अगले दिन पढ़ेंगे कि system software कितने तरह के होते हैं और क्या-क्या होते हैं system software, ठीक है। अब अब हम लोग बात करते हैं application software की। अब हम लोग आते हैं application software. तो application software एक ऐसा software होता है जो किसी स्पेसिफिक या किसी पर्टिकुलर टास्क के लिए होता है, ठीक है। system software system software का कोई पर्टिकुलर टास्क नहीं होता, वो सारे हार्डवेयर डिवाइसेस को मैनेज करता है। लेकिन application software का कोई पर्टिकुलर टास्क होता है, जैसे software that performs special special functions. It is a program that is design to only fulfil end user requirements. मान लीजिए हमारा रिक्वायरमेंट है कि हमें एक डेटाबेस चाहिए, तो डेटाबेस का अलग software आता है। अगर हम लोग सपोज एक ब्राउज़र चाहिए तो ब्राउज़र का अलग software आता है, तो ब्राउज़र का software सिर्फ ब्राउज कर सकता है, ठीक है। अगर वीडियो प्लेयर है तो वीडियो प्लेयर का software सिर्फ वीडियो प्ले कर सकता है, म्यूजिक प्ले कर सकता है। तो इसी तरह का स्पेसिफिक पर्टिकुलर उसका फिक्स्ड टास्क होता है, उसके अलावा वो एक्स्ट्रा चीज़ कुछ नहीं कर सकता, ठीक है। अब हम लोग तीसरा तीसरा चीज़ पे आते हैं। तीसरा जो हम लोग पार्ट बताते हैं, तीसरा हम लोग बात किए थे यूटिलिटी software. तो यूटिलिटी software जो होता है वो ऐसा software होता है जो हमारे सिस्टम को जो हमारे सिस्टम को एनालाइज करता है, कॉन्फ़िगर करता है, ऑप्टिमाइज करता है और मेंटेन करता है। तो this is a type of software which is use to support the computer infrastructure. मतलब computer का जो चलने का स्पीड है या उसका स्पेस है, स्पेस कैपेसिटी, सारी चीज़ को मेंटेन करने का काम किसका होता है, यूटिलिटी software का। तो it is design to analyse, analyse मतलब एनालाइज करना कि कौन कौन से प्रॉब्लम्स है आपके सिस्टम में, ठीक है, उसको ट्रबल शूट करके इशू को सॉल्व करना। उसके कॉन्फ़िगर, ऑप्टिमाइज, मेंटेन। ऑप्टिमाइज करना मतलब आपको आपके computer का बेस्ट पार्ट, मतलब बेस्ट आपके computer कैसे चलेगा वो सबको ऑप्टिमाइज करके रखता है, साथ साथ मेंटेन करता है आपके सिस्टम को, और takes care of the requirement as well. और कौन कौन सा चीज़ रिक्वायरमेंट है, जैसे आपका किसी software का अपडेट करना है तो वो आपको ऑटोमेटिक बता देगा कि ये software आपका आउट ऑफ डेट हो गया है, आप इसे अपडेट कर लीजिए। तो ये सारे काम किसके होते हैं, ये सारे काम होते हैं और यूटिलिटी software के। जैसे example एंटीवायरस, एंटीवायरस वायरस से बताता है। डिस्क क्लीनर, डिस्क क्लीनर क्या करता है, हमारे सिस्टम को क्लीन रखता है। डिस्क स्पेस एनालाइजर, मतलब डिस्क स्पेस एनालाइजर क्या करता है कि हमारा डिस्क में कितना स्पेस है वो एनालाइज करके बताता है, और कौन कौन से फाइल्स है हमारे में और कौन कौन से फोल्डर्स कितने कितने एमबी और कितने कितने जीबी के स्पेस खाए हैं वो सारी चीज़ बताता है। तो ये बेसिकली काम हो गया यूटिलिटी software का। तो इस वीडियो में हम लोग हमने तीन चीज़ सीखा। पहले है system software क्या होता है, उसके application software क्या होता है और यूटिलिटी software क्या होता है। अगले वीडियो में हम जानेंगे अगले वीडियो में जानेंगे कि कितने तरह के system software होते हैं, types of system software, ठीक है, types of system software जानेंगे, types of application software जानेंगे, ये दो चीज़ हम लोग जानेंगे। और यूटिलिटी software का कोई टाइप नहीं होता है, वो सिंगल टाइप का होता है। तो ये दोनों चीज़ हम लोग अगले वीडियो में जानेंगे, तो इसलिए अगले वीडियो का वेट कीजिए। और दो दिन के अंदर में भी पॉसिबल है, दो से तीन दिन के अंदर अगला वीडियो भी आ जाएगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय और कीप वॉचिंग द चैनल. और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। अगला वीडियो में हम बता के उसके नेक्स्ट वीडियो में हम प्रैक्टिकल सीखेंगे कि कैसे फोल्डर क्रिएट करते हैं, कैसे सिस्टम को ओपन करते हैं, मदरबोर्ड कैसा दिखता है, ये सब प्रैक्टिकल सेशंस भी होने वाले हैं, तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इस वीडियो में पसंद आए, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and keep watching.